इस आसन साइटिका तथा पीठ दर्द में आराम दिलाता है। फेफड़ों की कार्यक्षमता बढ़ाने में बहुत सहाय करता है। अब हम पीठ के बल लेटकर किए जाने वाले आसनों का अभ्यास करेंगे। अब बाईं करवट लेते हुए पीठ के बल लेट जाइए, पीठ के बल लेट जाइए, आराम से लेट जाइए। पहला अभ्यास सेतुबंधासन। दोनों घुटनों को मोड़ते हुए अपनी एड़ियों को नितंब के नजदीक ले आइए। एड़ियों को पकड़ लीजिए। अब श्वास लेते हुए नितंब व कमर को ऊपर उठाए और फूल जैसी आकृति बनाए। ऊपर उठाए, थोड़ी सी और अप, बहुत बढ़िया। कुछ देर इस आसन में बने रहिए। ये आसन अवसाद की रोकथाम में मदद करता है। थायराइड ग्रंथि के स्वास्थ्य में ही बहुत उपयोगी आसन है। श्वास छोड़ते हुए वापस आइए। पीठ के बल थोड़ी देर के लिए विश्राम कीजिए। शवासन विश्राम कीजिए, विश्राम कीजिए। अगला आसन उत्थान पादासन। पैरों को मिलाइए, हाथों को शरीर के बगल में सीधा रखिए, हथेलियां जमीन की तरफ रखिए। श्वास लेते हुए दोनों पैरों को ऊपर उठाए और 30 डिग्री का कोण बनाए। सामान्य श्वास प्रश्वास के साथ आसन में बने रहिए। बहुत बढ़िया। श्वास छोड़ते हुए धीरे से पैरों को जमीन पर लाइए और थोड़ी देर के लिए विश्राम कीजिए। लंबा गहरा श्वास लीजिए, छोड़िए। यह आसन पेट की चर्बी को घटाता है और श्वसन क्षमता को सुधारता है। अगला अभ्यास अर्धहलासन। दोनों पैरों को मिलाइए, हाथों को जंघाओं के पास रखिए। श्वास भरते हुए बिना घुटनों को मोड़े धीरे से पैरों को ऊपर उठाए और 90 डिग्री का कोण बनाए, 90 डिग्री। नितंब से कंधे तक का शरीर बिल्कुल सीधा रहे। बहुत अच्छा, एक्सलेंट। सामान्य श्वास प्रश्वास के साथ इस आसन में बने रहिए। श्वास छोड़ते हुए धीरे से पैरों को नीचे ले आइए, वापस आइए, विश्राम कीजिए। ये आसन उच्च रक्तचाप को दूर करने में मदद करता है।